हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक सभा को संबोधित करते हुए prisoner's dilemma यानी कि कैदियों की दुविधा के सिद्धांत का उन्होंने रेफरेंस दिया और उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमें वर्तमान समय में सहयोग की बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिल रही है, जो कि जाहिर तौर पर समग्र तौर पर हमारी जो विश्व व्यवस्था है उसके विकास को प्रभावित कर रहा है। तो उन्होंने जो तमाम डेलीगेट्स वहां मौजूद थे उनसे सहयोग की भावना को बढ़ाने पर जोर दिया। लेकिन यहाँ पर हमारे लिए जो ज़रूरी सिद्धांत है वो है prisoner's dilemma का प्रिंसिपल। ये जो पूरा पैराडॉक्स है ये किस तरह से काम करता है, आज इस वीडियो में हम इसी विषय को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज़ यानी कि खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम ये जो कैदियों की दुविधा का या फिर prisoner's dilemma का ये जो सिद्धांत है, इस सिद्धांत पर बात करेंगे। इसके बाद एक बेहतर डिसीजन किस तरह से लिया जा सकता है इस पूरे सिद्धांत में, उसको भी देखेंगे, वहां पर कौन-कौन सी पॉसिबिलिटीज बनती हैं। इसके अलावा व्यवहारिक स्थिति में जब आप प्रैक्टिकल सिचुएशन में बात करते हैं तो हमें prisoner's dilemma कहाँ-कहाँ पर देखने को मिलता है, एक बार उसको भी समझेंगे। और अंत में एक प्रश्न पर भी बात होगी। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है, सॉरी प्रश्न जो है मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इस प्रश्न के जवाब को लिख सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा विषय है मुख्य तौर पर आपको सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो और चार से जुड़ता हुआ दिखा, दिखाई दे जाएगा। ये आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध से आप इसे जोड़ सकते हैं, आप इसे एथिक्स पेपर से जोड़ सकते हैं, नैतिकता से जोड़ सकते हैं। तो ये तमाम विषय हुए जिन विषयों के माध्यम से आप इस पूरे टॉपिक को समझ सकते हैं। चलिए आप वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले कैदियों की दुविधा का सिद्धांत, prisoner's dilemma का सिद्धांत किस तरह से काम करता है, इसमें क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं, एक बार उस पर बात कर लेते हैं। तो जब हम कैदियों की दुविधा के सिद्धांत की बात करते हैं तो यहाँ पर गेम थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि कैदियों की दुविधा का जो सिद्धांत है वो गेम थ्योरी का सबसे प्रैक्टिकल और सबसे लोकप्रिय उदाहरण है। तो अगर हमें कैदियों की दुविधा के सिद्धांत को समझना है तो सबसे पहले हमें गेम थ्योरी पर भी बात करनी होगी। तो जब हम गेम थ्योरी की बात करते हैं तो ये मुख्य तौर पर आप गेम थ्योरी को विज्ञान या फिर अर्थशास्त्र की एक नई ब्रांच के तौर पर देख सकते हैं। खासतौर पर जब हम बिहेवियरल इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, आपके व्यवहार से जुड़ी जो अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र है, जब हम उसकी बात करते हैं तो वहां पर आपको अक्सर गेम थ्योरी का जिक्र देखने को मिलता है। क्या होता है इस थ्योरी में? तो इस थ्योरी में मुख्य तौर पर जो लोग हैं, लोग अलग-अलग परिस्थितियों में किस तरह से व्यवहार करते हैं, उनका बिहेवियर क्या होता है, एक फैक्टर के चेंज हो जाने से उनके बिहेवियर में क्या बदलाव आता है, इसको नापने की जो थ्योरी है उस थ्योरी को गेम थ्योरी कहा जाता है। तो इसमें, इस पूरी थ्योरी में मुख्य तौर पर जब कोई विरोधाभासी स्थिति पैदा होती है या फिर संघर्ष की कोई स्थिति पैदा होती है तो इस तरह की स्थितियों में बेहतर परिणाम किस तरह से लिया जाए, एक बेहतर आउटकम कैसे निकल करके आए, एक बेहतर डिसीजन किस तरह से लिया जाए, ये आपको गेम थ्योरी में अक्सर दिखाई दे जाता है। इसको समझने के लिए उसके उदाहरण के तौर पर आप प्रैक्टिकल सिचुएशन में चेस की गेम को ले सकते हैं। जैसे चेस के गेम को दो लोग आपस में खेलते हैं और जब चेस के गेम की शुरुआत होती है तो ये तय नहीं होता है कि आप किस तरह की रणनीति के साथ आगे बढ़ेंगे। आपकी जो रणनीति है वो मुख्य तौर पर आपकी अपोनेंट की रणनीति के आधार पर तय की जाती है। यानी कि यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा पक्ष इन्वॉल्व हैं और दोनों जो पक्ष हैं उन दोनों के डिसीजन एक दूसरे को इम्पैक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर व्यवहारिक तौर पर भी ये जो पूरी रणनीति है बहुत ज़्यादा लागू होती है। जैसे इसे, इसी वजह से इसको रणनीति का विज्ञान भी कहा जाता है, साइंस ऑफ स्ट्रैटेजी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप रणनीति बनाने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर परिस्थितियों के अनुसार आप अपने डिसीजन लेने की कोशिश करते हैं। तो अंतिम जो परिणाम है, जो एंड आउटकम है, वो दूसरे व्यक्ति या दूसरी इकाई पर निर्भर करता है। यानी कि आप अपनी जो रणनीति बनाएंगे वो दूसरे व्यक्ति की रणनीति के आधार पर बनाई जाएगी। जैसे इसको अगर एक प्रैक्टिकल सिचुएशन से आप समझना चाहें तो मान लीजिए कि जैसा जो, जो अक्सर समझाया जाता है जिसको लेकर, मान लीजिए कि दो देश हैं, दोनों दुश्मन देश हैं, आपस में एक दूसरे से सीमा साझा करते हैं। तो दोनों देश, मान लीजिए एक देश जो है वो अपनी सुरक्षा के लिए बहुत ज़्यादा हथियार रखने शुरू कर देता है और दूसरे देश को ये बात पता चल जाती है तो वो भी अपने हथियारों को बढ़ाना शुरू कर देगा। तो इस तरह से दोनों देशों के बीच हमें हथियारों को लेकर एक प्रतिस्पर्धा देखने को मिल जाएगी। तो इसी वजह से यहाँ पर एक देश का जो डिसीजन है वो दूसरे देश के डिसीजन के आधार पर तय हो रहा है। तो यहाँ पर एक जो हथियारों की एक प्रतिस्पर्धा है वो देखने को मिल जाती है। ऐसी ही कुछ सिचुएशन हमें रूस और यूक्रेन, सॉरी रूस और अमेरिका के बीच में देखने को मिली थी शीत युद्ध के दौरान। तो ये मुख्य तौर पर हमने गेम थ्योरी को समझा कि गेम थ्योरी क्या होती है, और गेम थ्योरी का जो सबसे क्लासिक सिद्धांत है वो है prisoner's dilemma, यानी कि कैदियों की दुविधा। अब ये कैदियों की दुविधा का जो सिद्धांत है, prisoner's dilemma का जो प्रिंसिपल है, जो गेम है, ये किस तरह से काम करता है, एक बार इसको भी देख लेते हैं। तो इसके लिए हम एक उदाहरण को देखते हैं। मान लीजिए कि दो, मान लीजिए एक पुलिस ऑफिसर है जो दो लोगों को गिरफ्तार करता है। पहला व्यक्ति है व्यक्ति ए और दूसरा व्यक्ति है व्यक्ति बी। इन दोनों के बारे में ये कंफर्म है कि इन्होंने कोई अपराध किया है, अपराध कोई भी हो सकता है, लेकिन पुलिस के पास इन दोनों व्यक्तियों को गिरफ्तार करने के लिए या फिर इन्हें सजा प्रदान करने के लिए कोई सबूत मौजूद नहीं है, कोई साक्ष्य मौजूद नहीं है। एकमात्र रास्ता ये है कि अगर ये दोनों व्यक्ति ये स्वीकार कर लें कि इन्होंने अपराध किया है, तभी जाकर इन्हें सजा दी जा सकती है। अब यहाँ पर prisoner's dilemma में इस पूरी सिचुएशन को कैसे सॉल्व किया जाएगा? तो होगा ये कि जो पुलिस अधिकारी हैं वो दोनों ही लोगों को अलग-अलग रूम में लेकर जाएंगे, अलग-अलग कमरों में दोनों लोगों को बिठाया जाएगा और इसके बाद दोनों लोगों से इंटेरोगेशन की जाएगी। इनको जो है कुछ विकल्प दिए जाएंगे, कुछ ऑप्शन दिए जाएंगे। इसमें से पहला ऑप्शन ये होगा कि यदि इनमें से कोई भी व्यक्ति ये बात स्वीकार कर लेता है कि सामने वाले व्यक्ति ने जुर्म किया है, तो जो व्यक्ति स्वीकार कर रहा है उस व्यक्ति को मुख्य तौर पर सजा नहीं मिलेगी और उसे छोड़ दिया जाएगा। और जिस व्यक्ति के बारे में स्वीकार किया गया है, यानी कि जो दूसरा व्यक्ति है, उस व्यक्ति को पंद्रह साल की सजा दी जाएगी। इसके अलावा यदि दोनों व्यक्ति स्वीकार नहीं करते हैं, यदि दोनों व्यक्ति एक्सेप्ट नहीं करते हैं अलग-अलग रहकर भी कि उन्होंने अपराध किया है, तो भी उन्हें एक साल की सजा होगी। और अगर दोनों स्वीकार कर लेते हैं, दोनों एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो उन्हें दस साल की सजा दी जाएगी। तो ये मुख्य तौर पर सिचुएशन बनती है जिस सिचुएशन के आधार पर उनसे पूछताछ की जा सकती है। तो अगर इस सिचुएशन को हम समराइज करने की कोशिश करें तो हम कह सकते हैं कि अगर जो है ए साइलेंट रहता है, ए कुछ नहीं बोलता, और बी जो है वो भी साइलेंट रहता है, कुछ नहीं बोलता, तो दोनों को एक एक साल की सजा होगी। अगर ए साइलेंट रहता है और बी कन्फेस कर लेता है, यानी कि बी ने ये मान लिया कि उसने अपराध किया है, दोनों ने एक साथ अपराध किया है, तो इसमें ए को पंद्रह साल की सजा होगी और बी को जो है बी छूट जाएगा, बी को कोई सजा नहीं मिलेगी। इसके बाद अगर मान लीजिए ए कन्फेस कर लेता है, ए ये मान लेता है कि उसने अपराध किया है और बी साइलेंट रहता है, बी एक्सेप्ट नहीं करता, तो इसमें क्या होगा, इसमें ए जो है छूट जाएगा जेल से, ए को कोई सजा नहीं होगी और बी जो है उसको पंद्रह साल की सजा होगी। इसी सिचुएशन एक और बनती है, जैसे ए और बी दोनों ही कन्फेस कर लेते हैं, दोनों ही ये स्वीकार कर लेते हैं कि दोनों ने अपराध किया है, तो ऐसी सिचुएशन में दोनों को दस साल की सजा होगी। ये यहाँ पर इसी को prisoner's dilemma कहा जाता है, इसी को कैदियों की दुविधा कहा जाता है, क्योंकि कैदियों के सामने डिसीजन लेना बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। तो बेहतर परिणाम यहाँ पर कैसे सामने आता है? तो बेहतर परिणाम कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि मुख्य तौर पर दोनों यदि कैदी शांत रहते हैं, यदि आप इसका एक आइडियल सिचुएशन देखते हैं, आपके हिसाब से ये होगी कि दोनों व्यक्ति शांत हो जाएं, दोनों व्यक्ति स्वीकार ना करें और दोनों व्यक्तियों को फिर इसके बाद क्या होगा, एक एक वर्ष की सजा मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर जब हम व्यवहारिक तौर पर बात करते हैं, जब हम मानवीय मूल्यों को यहाँ पर लेकर आते हैं, जब इंसानी जो दिमाग है उसको हम इस सिचुएशन में लाते हैं, तो ये जो दोनों व्यक्ति हैं उन दोनों व्यक्तियों को एक दूसरे पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है, एक दूसरे पर विश्वास की कमी है, और विश्वास की कमी की वजह से दोनों एक दूसरे को लगता है कि सामने वाला बोल देगा या फिर मैं नहीं बोलूंगा। तो इस वजह से अगर इनमें से कोई एक बोल देता है और दूसरा चुप रहता है तो दूसरे व्यक्ति को पंद्रह साल की सजा हो सकती है, और अगर दोनों यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उनको दस साल की सजा हो सकती है। तो इस तरह से जो दोनों कैदी हैं उन दोनों का जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है, उन दोनों का जो व्यवहार है, वो दूसरे कैदी के आधार पर तय हो रहा है। तो ये यहाँ पर मुख्यतः सिचुएशन है। अगर सबसे आइडियल सिचुएशन की बात करें, सबसे आदर्श स्थिति की बात करें, तो वो यही होगी कि दोनों चुप रहें, लेकिन क्योंकि दोनों मुख्य तौर पर एक दूसरे पर विश्वास नहीं करते हैं तो इसका परिणाम ये होगा कि दोनों को ज़्यादा सज़ा हो सकती है। तो यहाँ पर जो आइडियल सिचुएशन निकल के आती है, जो व्यवहारिक जो रिजल्ट है, व्यवहारिक जो डिसीजन होगा, वो यही होगा कि दोनों जो है सिचुएशन को कॉपरेट करते हुए एक्सेप्ट कर लें और एक्सेप्ट करके दोनों दस साल की सज़ा प्राप्त कर लें। तो ये मुख्य तौर पर एक व्यवहारिक प्रैक्टिकल सिचुएशन के तौर पर निकल के आता है। तो ये हमने मुख्य तौर पर इस पूरे विकल्प की बात की कि विकल्प का चयन किस तरह से किया जाता है। अब अंत में इस पूरी सिचुएशन का, इस पूरे सिद्धांत का व्यवहारिक तौर पर कहाँ इस्तेमाल होता है, कहाँ पर यह व्यवहारिक तौर पर लागू होती है, एक बार उसकी भी बात कर लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला उदाहरण है वो यही है कि मान लीजिए दो जो कंपनियां हैं वो समान उत्पाद बनाती हैं। इसका प्रैक्टिकल उदाहरण ये होगा कि पेप्सी और कोको कोला दोनों ही सेम तरह के प्रोडक्ट बनाते हैं। अब यहाँ पर परिणाम, यहाँ पर सिचुएशन ये है कि अगर जो है पेप्सी जो है वो अपने प्रोडक्ट अपने प्रोडक्ट के प्राइस में कुछ कमी कर देती है तो जो कोको कोला है उसको भी अपने प्राइस में कमी करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर कोको कोला अपने प्राइस में कमी नहीं करेगा तो इसका परिणाम ये होगा कि जो सारे ग्राहक हैं वो पेप्सी के पास चले जाएंगे। तो यहाँ पर जो है एक जो व्यक्ति का डिसीजन है, एक जो कंपनी का डिसीजन है, वो दूसरी कंपनी के डिसीजन को इफेक्ट कर रहा है। यहाँ पर ये तो पहली सिचुएशन हुई। दूसरी सिचुएशन मान लीजिए कि दो जो देश हैं वो आपस में सीमा साझा करते हैं और दोनों दुश्मन देश हैं। इसके एग्जाम्पल के तौर पर हम भारत पाकिस्तान को लिख सकते हैं। अगर सीमा साझा वाला फैक्टर हटा दें तो आपको इसमें अमेरिका और रूस भी दिखाई देगा, और दोनों के बीच मुख्य तौर पर जो हथियारों की रेस है वो लगातार बनी रहती है। खासतौर पर जब हम परमाणु हथियार की बात करते हैं, एटम बॉम्ब की बात करते हैं, तो पाकिस्तान और भारत के बीच में एटम बॉम्ब को लेकर जो रेस रहती है वो रेस भी बड़ी दिलचस्प रहती है। तो उस रेस को भी आप prisoner's dilemma के एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं। इसके अलावा आपने ओपेक के बारे में सुना होगा, organisation of petroleum exporting countries. तो ये जो देश है मुख्य तौर पर जो पेट्रोलियम एक्सपोर्ट करते हैं देश, उनका एक ग्रुप है, तो उन्होंने ग्रुप बना रखा है, लेकिन दुनिया के सारे देश तो इसमें शामिल नहीं हैं, तो इसकी वजह से कई बार यहाँ पर हमें मतभेद भी देखने को मिलता है। तो मान लीजिए कि ये जो देश, ये जो पूरा ऑर्गेनाइजेशन है, इसने तय किया कि हम इत, इतना अमाउंट जो है एक्सपोर्ट करेंगे, इतने अमाउंट का उत्पादन करेंगे, लेकिन उनमें से कोई धोखा दे देता है उस देश में से, या फिर ज़्यादा उत्पादन कर देता है, या फिर किसी दूसरे देश के साथ संगठन साझेदारी बना लेता है, तो इसका परिणाम ये होगा कि मुख्य तौर पर जो पूरा पूरा बैलेंस बनाया गया था वो बैलेंस बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पर आपको मुख्य तौर पर इन सभी सिचुएशंस में जो व्यवहारिक स्तर पर आपको prisoner's dilemma दिखाई देगा। अब यहाँ पर इसका इसका उपाय क्या है, इस डिलेमा से किस तरह से बचा जाए, सबसे बेहतर परिणाम किस तरह से निकाला जाए, सबसे बेहतर डिसीजन कैसे लिया जाए। तो इसका एकमात्र उपाय यही है कि सभी देश एक साथ मिलकर सहयोग करें। कोऑपरेशन जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है अगर हमें prisoner's dilemma से बचना है। मान लीजिए पहले उदाहरण को ही लेते हैं, जो दो कंपनियां हैं वो आपस में सहयोग करती हैं और आपस में सहयोग करके ये तय कर लेती हैं कि दोनों कंपनियां एक निश्चित अमाउंट से नीचे नहीं जाएंगी, दोनों कंपनियां इतने अमाउंट से नीचे अपने प्रोडक्ट को नहीं बेचेंगी। तो इसके जरिए होगा ये कि दोनों कंपनियों के बीच जो प्रतिस्पर्धा है अमाउंट को लेकर, उस प्रतिस्पर्धा को समाप्त किया जा सकता है। यहाँ पर भी अगर दोनों जो देश हैं वो आपस में मिलकर सहयोग करें, वो डिसाइड कर लें कि हम इतने से ज़्यादा जो है हथियार उत्पादित नहीं करेंगे, तो भी वहाँ पर हमें ज़्यादा रेस देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि यहाँ पर जो समस्या है वो यही है कि एक दूसरे पर विश्वास लाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। मान लीजिए कि मैंने आपके साथ साझेदारी कर ली और कुछ समय बाद आपने उस साझेदारी में, उस पार्टनरशिप में आप, आपने मुझे धोखा दे दिया, तो इस सिचुएशन में जो है, क्योंकि यहाँ पर मानवीय मूल्य भी शामिल है, मानवीय जो प्रवृत्ति है वो भी शामिल है, तो इस तरह की जो सिचुएशन है वहीं पर prisoner's dilemma जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये हमने प्रिज्म, जो prisoners dilemma है, कैदियों की जो दुविधा है, उस पर बात कर ली है। अब अंत में मेन से जुड़ा एक सवाल भी है इसमें, आप उस सवाल के जवाब को ढाई सौ शब्दों में लिख सकते हैं। तो आज का हमारा सवाल है कि कैदियों की दुविधा से आप क्या समझते हैं और कैदियों की दुविधा के सिद्धांत की नैतिकता पर चर्चा कीजिए। तो आप तो आपको इस पूरे सिद्धांत में जो नैतिक मूल्य इन्वॉल्व हैं उन पर बात करनी है। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ओ पी ई सी यानी कि ओपैक, इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो इसका जवाब देना बिल्कुल भी ना भूलें। और मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में जिन बिंदुओं पर बात की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे जुड़ा कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह के अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ चैनल के लिंक को साझा करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखिए और अपनी नॉलेज को बढ़ाइए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद, स्वस्थ रहिए।